तो मेरा मानना है कि भाई आज की तारीख में आम आदमी पार्टी कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई चुनौती के रूप में कहीं है नहीं। राजनीतिक दृष्टि से तो कोई मतलब बनता ही नहीं है।
দিল্লির মুখ্যমন্ত্রী অরবিন্দ কেজরিওয়ালকে ইডি তলব করা নিয়ে রাজনৈতিক মহলে তীব্র প্রতিক্রিয়া দেখা দিয়েছে। এবার প্রতিক্রিয়া ব্যক্ত করলেন হিমাচল প্রদেশের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী জয়রাম ঠাকুর। তিনি বলেন যে কেজরিওয়ালের বিরুদ্ধে অবশ্যই কিছু প্রমাণ পাওয়া গেছে এবং এটি কোনো স্বাভাবিক বিষয় নয়। মুখ্যমন্ত্রী জয়রাম ঠাকুর বলেন, ইডি যদি সমন পাঠিয়ে থাকে, এটা স্বাভাবিক ব্যাপার নয়। নিশ্চয় কিছু প্রমাণ পাওয়া গেছে, তার জন্যই ইডি তলব করেছে। অরবিন্দ কেজরিওয়াল যদি কিছু ভুল করে থাকেন, তাহলে অবশ্যই আইন তার গতি নেবে। এই মামলার তদন্ত অনেক আগে থেকেই চলছে। উল্লেখ্য, এনফোর্সমেন্ট ডিরেক্টরেট অর্থাৎ ইডি আবগারি নীতি মামলায় জিজ্ঞাসাবাদের জন্য দুই নভেম্বর অরবিন্দ কেজরিওয়ালকে তলব করেছে।
देखिए, इन्वेस्टिगेशन उस मामले में पहले से चली हुई है और स्वाभाविक है कुछ साक्ष्य इस प्रकार के होंगे जिसके कारण पहले सीबीआई ने इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया और उसके पश्चात अब ईडी ने समन दिया है इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करने के लिए। क्योंकि ये सारा मामला बहुत लोगों से जुड़ा हुआ है और स्वाभाविक रूप से इसमें गंभीर आरोप जो पुष्टि की तरफ जो है वो बढ़ रहे हैं आने वाले समय में, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि जिसमें कुछ लोगों की, इनके नेताओं की पूछताछ के बाद उनकी गिरफ्तारी भी हुई है। और इसी मामले को लेकर के केजरीवाल जी को बुलाया है तो ये साधारण बात नहीं है। तो कुछ साक्ष्य होंगे और सच है तो उनको अपना पक्ष रखना चाहिए। अगर गलत किया है तो निश्चित रूप से कानून अपना काम करेगा।
क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं, पहले मनीष सिसोदिया, फिर संजय सिंह, जब ये गिरफ्तारियां हुई तो आम आदमी पार्टी ने बीजेपी पर निशाना साधा इन पूरे मामलों को लेकर। तो।
तो मेरा मानना है कि भाई आज की तारीख में आम आदमी पार्टी कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए कोई चुनौती के रूप में कहीं है नहीं। राजनीतिक दृष्टि से तो कोई मतलब बनता ही नहीं है। और इस सारे मामले में इन्वेस्टिगेशन की प्रोसेस बहुत पहले से लगी चली हुई है और इन्वेस्टिगेशन बहुत एडवांस स्टेज पर पहुंची ऐसा लगता है, और जिसके कारण गिरफ्तारी इनके नेताओं की हुई है, चाहे वो संजय सिंह की बात कह रहे हैं, चाहे आप आ, उनके जो जिन जिनके पास मंत्रालय मनीष सिसोदिया की बात कर रहे हैं।
और अब इन्वेस्टिगेशन की प्रोसेस आगे बढ़ करके मुख्यमंत्री तक पहुंची है तो स्वाभाविक रूप से ये मामला जो है वो बहुत गंभीर बनता जा रहा है और ऐसी सूरत में इन्वेस्टिगेशन को ज्वाइन करेंगे, मुझे पूरा भरोसा है। और उसके साथ साथ मुझे लगता है कि जो तथ्य है, तथ्य के आधार पर ही बातें आगे बढ़ी हैं और उसके आधार पर आगे बढ़ने के पश्चात कानून को अपनी जो है वो काम करने की जो है वो इजाजत होनी चाहिए। इसमें सबका मानना है, क्योंकि वो बहुत जोर जोर से बोलते थे, बड़ा चीख चीख के बोलते थे, भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलते थे और भ्रष्टाचार के आंदोलन को लेकर के ही उनकी पार्टी बनी थी। आज तमाम नेता बहुत छोटे से कार्यकाल में कुछ लोग जेल की सलाखों के पीछे हैं और कुछ की जाने की तैयारी है।
সংবাদ এই পর্যন্তই, ফিরছি পরবর্তী অন্যান্য আপডেট নিয়ে। ধন্যবাদ।